Hello everyone, welcome to Study Squad. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class 8th जो आपकी हिंदी की भारत की खोज वाली जो बुक है उसका Chapter 3। ये काफ़ी मतलब बड़ा चैप्टर है, इसलिए इसमें टाइम लग रहा है। तो देखते हैं, देखिए महाकाव्य इतिहास परंपरा और मिथक। तो महाकाव्य जैसे कि जो रामायण है, महाभारत है, इनको महाकाव्य माना जाता है क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा बड़े हैं और बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। तो देखिए, प्राचीन भारत में दो महाकाव्यों रामायण और महाभारत को रूप ग्रहण करने में शायद सदियां लगी होंगी। उनमें बाद में भी टुकड़े जोड़े जाते रहे। इन ग्रंथों में भारतीय आर्यों के आरंभ के समय का वृत्तांत है, उनकी विजयों और उस समय के गृह युद्धों का, जब वे अपना विस्तार कर रहे थे और अपनी स्थिति को मजबूत कर रहे थे। तो देखिए, ये ऐसा नेहरू जी का मानना है, ये सच्चाई है या नहीं है ये तो हमें भी नहीं पता, उन्हें भी नहीं पता होगा, बट उनका ये मानना था कि जो रामायण महाभारत हैं ये उस वैदिक काल के हैं, काफ़ी पुराने समय के हैं और इसमें जो कहानियाँ हैं काफ़ी ज़्यादा जोड़ी जाती रही हैं समय के साथ साथ। तो फिर वो कहते हैं, मुझे इसके अलावा कहीं भी किन्हीं ऐसी पुस्तकों की जानकारी नहीं है जिसमें आम जनता के मन पर लगातार इतना व्यापक प्रभाव डाला हो। तो ये कहते हैं कि इनके पास, इन्हें नहीं लगता कि पूरी दुनिया में या फिर हमारे देश में की ही बात करें तो जितना असर महाभारत और रामायण ने हमारे देश के लोगों के मन पे डाला है, इतना किसी पुस्तक ने नहीं डाला होगा। इतने प्राचीन समय की रची जाने के बावजूद भारतीयों के जीवन पर आज भी इनका जीवंत प्रभाव दिखाई पड़ता है। ये दोनों ग्रंथ भारतीय जीवन के अंग बन गए हैं। तो ये कहते हैं कि इतने समय पहले रची गई थी, फिर भी आज भी भारत के लोगों पर इनका बहुत ज़्यादा प्रभाव है। इनमें हमें सांस्कृतिक विकास की विभिन्न श्रेणियों के लिए ठेठ भारतीय ढंग से एक साथ सामग्री उपलब्ध है, अर्थात उच्चतम बुद्धिजीवी से लेकर साधारण अनपढ़ और अशिक्षित देहाती तक के लिए। तो इसमें जो है ना सांस्कृतिक विकास, इसमें कहते हैं कि हर कोई इसको पढ़ सकता है और इससे बहुत कुछ सीख सकता है। इस जो रामायण महाभारत हैं इसमें हमें सिर्फ राजा और महाराजा इन सब के जीवन के बारे में नहीं, बल्कि जो आम जनता वहाँ की होती थी उनके जीवन के बारे में भी बहुत कुछ जानने को इससे मिलता है। इनके द्वारा हमें प्राचीन भारतीयों का वह रहस्य कुछ कुछ समझ में आता है जिससे वे अनेक रूपों में विभाजित जात पात की ऊंची नीची में बटे हुए थे और एकजुट रहते थे। तो हमें इससे समझ में आता है कि प्राचीन भारत के लोग कैसे होते थे, उनमें जात पात ऊंच नीच कैसी होती थी और वो कैसे बटे होने के बावजूद भी एकजुट रहते थे, उनके मतभेदों को सुलझाते थे, अपनी जो दिक्कतें परेशानियां हैं उनका निपटारा करते थे, उनको सुलझाते थे। उन्होंने लोगों में एकता का ऐसा नज़रिया पैदा करने का प्रयत्न किया जो हर तरह के भेदभाव पर छा गया और बराबर बना रहा। तो अ, मतलब किस तरीके से लोगों ने ऐसी चीज़ें निकाली, निजात करनी, कैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस लॉज बनाए कि भेदभाव भी मतलब ज़्यादा नहीं बढ़ा और लोग एक साथ भी मिलजुल कर रह पाए।
भारतीय पुरा कथाओं महाकाव्यों तक सीमित नहीं है। भारत की जो कहानियाँ कहानियाँ हैं वो सिर्फ़ रामायण, महाभारत या महाकाव्यों तक नहीं सीमित हैं। उनका इतिहास वैदिक काल तक जाता है और वे अनेक रूप आकारों में संस्कृत साहित्य में प्रकट होती हैं। तो सिर्फ़ महाकाव्यों में नहीं अलग अलग और भी जैसे कि वैदिक काल के समय अलग अलग काफ़ी सारे लिटरेचर लिखे गए चीज़ों के बारे में, जैसे कि विष्णु पुराण और ये सब पुराण वगैरह भी हमें देखने के लिए मिलते हैं ना। और काफ़ी सारी कविताएँ, नाटक भी हमें देखने को मिलते हैं। कवियों और नाटककारों ने इनका पूरा लाभ उठाने, उठाते हुए अपनी कथाओं और सुंदर कल्पनाओं की रचना इनके द्वारा, इनके आधार पर की। अधिकांश पुरा कथाएँ और प्रचलित कहानियाँ वीर गाथात्मक है मतलब जो पुरानी कहानियाँ हैं वो किसी वीर पुरुष के बारे में, वीर स्त्री के बारे में या वीर लोगों के बारे में जो बहुत ज़्यादा साहसी होते थे, उनके बारे में लिखी गई हैं। उनमें सत्य पर अड़े रहने और वचन के पालन का उपदेश दिया गया है, चाहे परिणाम कुछ भी हो। तो इस तरीके के जो ये सब कहानियाँ होती हैं, इसमें सच्चाई पर डिगे रहने पर चाहे जो भी परिणाम हो, अपने वचन का पालन करो, जो कह दिया है उसको पूरा करो। इस तरीके की कहानियाँ हमें प्रेरणादायक कहानियाँ भी देखने को मिलती हैं पुराने इतिहास में। साथ ही इनमें जीवन पर्यंत और मरणोपरांत भी वफादारी, साहस और लोकहित के लिए सदाचार और बलिदान की शिक्षा दी गई है। तो मतलब इसमें यह भी बताया गया है कि पूरे समाज के लिए हम लोगों को कैसे बलिदान देना चाहिए और समाज के साथ कैसे मिलजुल के रहना चाहिए। जीवन जब तक है और जीवन के बाद भी हमारी कीर्ति खत्म नहीं होनी चाहिए, हमें वफादार रहना चाहिए समाज के साथ, अपने लोगों के साथ। कभी ये कहानियाँ पूर्णतः काल्पनिक होती थीं, अन्यथा इनमें तथ्य और कल्पना आपस में इस प्रकार गुथे रहे कि उन्हें अलग नहीं किया जा सकता। तो नेहरू जी कहते हैं कि कभी कभी तो ये कहानियाँ पूरी तरीके से इमेजिनेशन वाली होती थी, इमेजिनरी होती थी, पर कई बार कुछ तथ्य यानी कि कुछ रियलिटी होती थी और इमेजिनेशन को इस तरीके से मेल जोल करके प्रकट किया जाता था, हमारे सामने रखा जाता था कि इनको मतलब जैसे कि ऐसा लगता था कि इनको माने ना माने, सच्चाई है या झूठ है, ये है क्या। और यह सम्मिश्रण काल्पनिक इतिहास का रूप ग्रहण कर लेता है, जो हमें यह भले ही ना बता सके कि निश्चित रूप से क्या घटित हुआ, पर ऐसी बात की सूचना देता है कि जिसके घटित होने पर लोग विश्वास करते हैं। तो ये जो इतिहास है, महाकाव्य है, पुराण है, ये मतलब कुछ सच्चाई भी हो सकती है, इसमें कुछ इमेजिनेशन भी हो सकती है, बट लोगों ने तो इन्हें अपनी इमेजिनेशन में सच्चाई ही मान लिया है। ये कहना चाहते हैं यहाँ पर जो नेहरू जी हैं कि लोगों ने तो इनकी इन कहानियों को अपनी मतलब रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सच्चाई ही मान लिया है। इसमें कितनी सच्चाई है ये तो आज हम नहीं कह सकते। ये घटनाएँ वास्तविक हों या काल्पनिक, जीवन में उनकी स्थिति जीवांत तत्वों की हो जाती थी, जो उन्हें रोज़मर्रा की ज़िंदगी की एक रास्ता और कुरूपता से खींचकर उच्चतर क्षेत्र की ओर ले जाती थी। तो ये चाहे कहानियाँ अच्छी हों बुरी हों, मगर जीवन के रोज़मर्रा की जो हमारी ज़िंदगी है उसकी नीरसता, मतलब कुछ नहीं है, अच्छा नहीं चल रहा है, बट इन कहानियों को सुन करके अच्छा फील होने लगता है और हमारी मॉरल वैल्यूज़ भी हमें इनसे मिलती हैं। यूनानी, चीनी मतलब दूसरे देश के लोग अरब वासियों की तरह प्राचीन काल में भारतीय इतिहासकार नहीं थे।
इसी कारण हमारे लिए आज तिथियाँ निश्चित करना या सही कालक्रम निर्धारित करना कठिन हो गया है। तो नेहरू जी का ऐसा मानना है कि जैसे कि चीन में, यूनान में या फिर अरब में जो हिस्टोरियंस हुआ करते थे, पर हमारे देश में हिस्टोरियंस नहीं थे, ऐसा नेहरू जी मानते हैं। घटनाएँ आपस में गुड़मुड़ जाती हैं, मतलब हमें हिस्ट्री की क्रोनोलॉजी की कैसे कैसे क्या क्या हुआ यह हमें अच्छे से पता नहीं लग पाता। बहुत धीमी गति से आधुनिक विद्वान धैर्यपूर्वक भारतीय इतिहास की भूल भुलैया के सूत्रों को खोज रहे हैं। कल्हण की राजतरंगिणी एकमात्र प्राचीन ग्रंथ है जिसे इतिहास माना जा सकता है। तो ये कहते हैं जो कल्हण है उसकी राजतंत्रिणी मतलब पॉलिटिक्स के बारे में जो कल्हण ने लिखा है उसको ही हम लोग हिस्ट्री मान सकते हैं, बाकी सब तो लोक कथाएँ ही हैं। देखिए ये मेरा नहीं, ये नेहरू जी का मानना है, नेहरू जी की ये किताब है क्योंकि यह कश्मीर का इतिहास है। तो कल्हण जो है कश्मीर का इतिहास है जिसकी रचना ईसा की बारहवीं शताब्दी में की गई थी, यानी कि ट्वेल्व एडी में। बाकी के लिए हमें महाकाव्य और अन्य ग्रंथों के काल्पनिक इतिहास और समकालीन अभिलेखों, शिलालेखों, कलाकृतियों और इमारतों के अवशेषों, सिक्कों और संस्कृत साहित्य के विशाल संग्रह से सहायता लेनी पड़ती है। फिर ये कहते हैं कि हमें ज़्यादा हिस्टोरिकल फैक्ट्स नहीं मिलते हैं, हम लोगों को तो स्टोरीज़, पोएम्स और ये सारी मिलती हैं और बाकी जो पत्थरों पे लिखा गया है कई बार, है ना, इन सब चीज़ों से ही हमें अपनी हिस्ट्री के बारे में पता लगाना पड़ता है। इसके साथ ही विदेशी यात्रियों के सफ़रनामे से भी सहायता मिलती है, विशेष रूप से यूनानियों और चीनियों के बाद और कुछ बाद में आने वाले अरबों के विशेष विवरणों से। तो हम लोग को अपने देश की हिस्ट्री के बारे में जो बाहर से ट्रैवलर्स आए हैं ना, उनसे भी काफ़ी हेल्प मिलती है। जैसे कि चाइनीज़ आए, यूनानी वगैरह आए हमारे देश में, अरब्स आए, उन्होंने हमारे देश के बारे में काफ़ी कुछ लिखा, तो उससे भी हमें अपने देश के बारे में काफ़ी पता लगता है। ऐतिहासिक बोध के इस अभाव का जनता पर प्रभाव नहीं पड़ा। यहाँ की जनता ने अतीत के विषय अपनी दृष्टि का निर्माण उस परंपरागत वृत्तांतों और पौराणिक गाथाओं और कहानियों के आधार पर कर लिया जो उन्हें पीढ़ी दर पीढ़ी विरासत में मिली थी। तो यहाँ की जनता पे कोई असर नहीं पड़ा कि उन्हें हिस्ट्री के बारे में पता है या नहीं है। उन्होंने तो जो पौराणिक कथाएँ हैं, जो पुराण में कथाएँ लिखी गई हैं, जो हमारे महाकाव्य हैं, इनको ही अपनी हिस्ट्री बना लिया और जनरेशन टू जनरेशन बताते रहे। इस काल्पनिक इतिहास तथा तथ्यों और दंत कथाओं के इस मिश्रित रूप का व्यापक प्रचार हुआ। तो ये जो दंत कथाएँ हैं, यानी कि आप कह सकते हैं फेयरी टेल्स जो ये हैं, इनका मिक्स रूप होकर के पूरा एक तरह से इतिहास के रूप में इसको लोग मानने लगे। इनसे जनता को एक मजबूत और टिकाऊ सांस्कृतिक पृष्ठभूमि मिली। ये जो कहानियाँ हैं इससे लोगों को एक कल्चरल वैल्यू मिली। लेकिन इतिहास की उपेक्षा के कारण हमारे दृष्टिकोण में धुंधलापन पैदा हुआ, जिंदगी से अलगाव पैदा हुआ और तथ्यों के बारे में दिमागी उलझन और सहज विकास करने की प्रवृत्ति पैदा हुई। तो ये कहते हैं कि मतलब तथ्यों के आधार पर हमारे पास फैक्ट्स नहीं थे, डाटाबेस नहीं थे, तो हमारे में कंफ्यूजन पैदा हुआ, हमें उलझन पैदा हुई कि एक्चुअली हमारे देश में हुआ क्या होगा। अब ये बताते हैं महाभारत के बारे में।
तो देखते हैं, महाभारत के रूप में रामायण, सॉरी महाकाव्य के रूप में रामायण एक महान रचना है और लोग उससे बहुत प्रेम करते हैं, परंतु महाभारत का दर्जा विश्व की श्रेष्ठतम रचनाओं में है। तो रामायण को लोग बहुत प्यार करते हैं, बट महाभारत जो है उसको दुनिया की one of the best creations माना जाता है। यह कृति परंपरा और दंत कथाओं का तथा प्राचीन भारत की राजनीतिक और सामाजिक संस्थाओं का विश्वकोश है। तो हम लोगों को महाभारत से प्राचीन भारत, पुराने भारत की जो पॉलिटिक्स है और वहाँ की जो सोसाइटी है उसके बारे में बहुत कुछ पता लगता है। लगभग दस वर्ष बल्कि उससे भी कुछ अधिक समय से इस विषय के अधिकारी भारतीय विद्वान इसका प्रामाणिक संस्करण प्रकाशित करने की दृष्टि से विभिन्न उपलब्ध पाठों की जाँच और मिलन करने में व्यस्त हैं। तो ये अपने समय की लगभग आज से दो डेढ़ सौ साल पहले की नहीं, लगभग सौ साल पहले की किताब तो ये आप मान ही सकते हैं। भारत की खोज जो है लिखी गई है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। तो उससे पहले भी ये कहे थे कि लोग जो हैं अलग अलग हमारे जो हिस्टोरियंस हैं महाभारत की कथा को अलग अलग जगह से ढूंढ रहे हैं और इसको एकत्र करने की कोशिश अब कर रहे हैं। उन्होंने कुछ अंश प्रकाशित करके जारी भी किए हैं, लेकिन यह कार्य अभी भी अधूरा है। तो उनके समय तक ये कार्य पूरा नहीं हुआ था कि महाभारत का हर एक पार्ट जोड़ा जा सके। शायद यही समय था जब भारत में विदेशी लोग आ रहे थे और वे अपने रीति रिवाज अपने साथ ला रहे थे। तो कहते हैं कि शायद महाभारत के समय जब हुई ये महाभारत, उस समय पर ही बाहर से लोग आ रहे थे और अपने कल्चर लेकर के आ रहे थे। इनमें बहुत से रिवाज आर्यों से मेल नहीं खाते थे। जो आर्य भारत के रहने वाले थे, इनसे मिले जुले उनके कल्चर कस्टम्स नहीं थे। इसलिए विरोधी विचारों और रिवाजों का विचित्र घोलमेल दिखाई पड़ता है। आर्यों में स्त्रियों के अनेक विवाह का चलन नहीं था, परंतु महाभारत की कथा में एक विशेष नायिका एक साथ पाँच भाइयों की पत्नी है। तो पहले आर्य जो है, एक औरत जो है वो एक से ज़्यादा आदमी से शादी नहीं करती थी, बट हम देखते हैं कि द्रौपदी की शादी तो पाँच भाइयों से हुई है। धीरे धीरे यहाँ पहले से मौजूद आदिवासियों के साथ नए लोग भी आर्यों के साथ घुलन मिलन कर एक हो रहे थे और यह स्थिति के अनुरूप वैदिक धर्म का संशोधन किया जा रहा था। इसको, इसने सबको समेटकर चलने वाला वह उदार व्यापक रूप ग्रहण कर लिया जिसको आधुनिक हिंदू धर्म निकला। तो ये कहते हैं कि जब बाहर से विदेश से लोग आ रहे थे, यहाँ के आर्य थे और फिर यहाँ के जो आदिवासी लोग थे, सब लोगों ने मिलजुल कर रहना शुरू कर दिया और आज का जो हिंदू धर्म है वो वहीं से निकल के आता है। यह इसलिए संभव हो सका क्योंकि बुनियादी नज़रिया यह जान पड़ता है कि सत्य पर किसी का एकाधिकार नहीं हो सकता। उसे देखने और उस तक पहुँचने के रास्ते बहुत हैं, इसलिए सब तरह के अलग अलग यहाँ तक कि विरोधी विश्वासों को भी सहन कर लिया गया। तो ये कहते हैं ना कि सत्य को सिर्फ़ एक ही नज़रिए से नहीं देखा जा सकता है। अगर आपका सच है तो ज़रूरी नहीं है कि दूसरा झूठ ही बोल रहा हो। तो यही नज़रिया, यही चीज़ पहले भी मानी गई, हर किसी के नज़रिए को एक साथ घुल मिल करके रखा गया और एक दूसरे के विश्वासों को सहन करना भी सीख लिया गया।
भारत में हिंदुस्तान की या जिसे दंत कथाओं के अनुसार जाति के आदि पुरुष भारत के नाम पर भरतवर्ष कहा जाता है, भारतवर्ष कहा जाता है, बुनियादी एकता पर बल देने की निश्चित कोशिश की गई। इसका एक और पहले का नाम था आर्यव्रत, यानी आर्यों का देश। किंतु यह नाम मध्य भारत में विंध्या पर्वत तक फैले उत्तर भारत के इलाके तक सीमित था। रामायण की कथा दक्षिण में आर्यों की आर्यों के विस्तार की कहानी है। वह विराट गृह युद्ध जो बाद में हुआ, जिसका वर्णन महाभारत में किया गया है, उसके बारे में मोटे तौर से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ईसा पूर्व चौथी शताब्दी के आसपास हुआ होगा। यह लड़ाई भारत या संभवतः उत्तरी भारत पर एका एकाधिकार स्थापित करने के लिए की गई थी। तो देखिए, इसमें बताते हैं कि हमें महाभारत, रामायण में पहले जो आर्यव्रत है ना, आर्यव्रत का मतलब होता था, क्या होता था आर्यव्रत का मतलब? कि जो विंध्या पहाड़ है, यानी कि मध्य प्रदेश से आग से पहले पहले का इलाका आर्यव्रत कहा जाता था, पर भारतवर्ष कहा गया पूरे के पूरे, जैसे कि इंडिया और साउथ के पार्ट को भी भारतवर्ष में ले लिया गया। और उसके लिए काफ़ी लड़ाइयाँ भी हुई जो हमें महाभारत और उसमें भी दिखाई पड़ती हैं रामायण में। महाभारत में जो विराट विस्तार की कहानी है वो, और रामायण में तो हमें देखते ही हैं कि जो है राम जी तो श्रीलंका तक पहुँच गए थे। तो इसके बारे में हमें पता लगता है। अब इस लड़ाई से एक अखंड भारत की अवधारणा की शुरुआत हुई। इस अवधारणा के अनुसार आधुनिक अफगानिस्तान का बहुत बड़ा हिस्सा भारत भारत में शामिल था। तो ये जो थी ना आ, पाकिस्तान तो ऑब्वियसली पूरा था ही, और अफगानिस्तान का भी बहुत बड़ा हिस्सा भारत में ही शामिल था। इस हिस्से को उस समय गांधार, जिसे वर्तमान कंदहार नाम का शहर है, गांधार जहाँ की गांधारी थी, है ना, के नाम से जाना जाता था, उसे भारत का अभिन्न हिस्सा समझा जाता था। वास्तव में इसी कारण मुख्य शासक की पत्नी का नाम गांधारी यानी गांधार की कन्या पड़ा था। दिल्ली नाम का आधुनिक शहर नहीं, बल्कि इस इलाके के निकट बसे हुए हस्तिनापुर और इंद्रप्रस्थ के नाम से पुराने शहर इस समय भारत की राजधानी बने थे। तो हस्तिनापुर दिल्ली के पास का इलाका है, वो भारत की राजधानी बना था। महाभारत में कृष्ण से संबंध आख्यान भी है और प्रसिद्ध काव्य भगवत गीता भी। गीता के दर्शन के अलावा इस ग्रंथ में शासनकाल और सामान्य रूप से जीवन के नैतिक और आचार संबंधी सिद्धांतों पर जोर दिया गया है। तो मतलब भागवत गीता जो है वो महाभारत का ही तो पार्ट है, बट भागवत गीता में तो उपदेश दिए गए हैं, हमें फिलोसॉफिकल बातें बताई गई हैं। उसके अलावा जो महाभारत है उसमें जो है काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल और सोसाइटी के बारे में बताया गया है। धर्म की इस बुनियाद के बिना ना सच्चा सुख मिल सकता है और ना समाज को एक का एक करके रखा जा सकता है। इसका लक्ष्य है लोक मंगल, किसी विशेष वर्ग का नहीं बल्कि पूरे विश्व का। लेकिन धर्म स्वयं सापेक्ष है और सत्यनिष्ठा, अहिंसा आदि कुछ बुनियादी सिद्धांतों को छोड़कर खुद समय और मौजूदा परिस्थितियों पर निर्भर करता है। तो ये बताते हैं कि जो है, ठीक है, समाज के बारे में आप पढ़ रहे हैं, आप पॉलिटिक्स के बारे में पढ़ रहे हैं, जब तक पर जब फिलोसफी पढ़ना यानी कि आत्मज्ञान होना, पूरी दुनिया की या फिर अपने समाज की भलाई के बारे में सोचना भी हमारे ही व्यक्तित्व को निखारता है, हमें ही और आगे बढ़ाता है।
ये सिद्धांत टिकाऊ है, अपरिवर्तनशील भी, परंतु इसके अलावा धर्म जो कर्तव्य और जिम्मेदारियों का सम्मिश्रण है, समय के साथ बदलता रहा। जो हमारा धर्म है कि ये क्या सही है क्या गलत है, ये सब समय के साथ साथ काफ़ी बदलता रहा। अहिंसा पर यहाँ और दूसरी जगहों पर भी बल दिया गया। वह दिलचस्प है क्योंकि अहिंसा और किसी अच्छे मकसद के लिए संघर्ष करने में प्रत्यक्ष रूप से कोई विरोध नहीं दिखाई पड़ता। तो हमारे देश में अहिंसा यानी कि नॉन वायलेंस का कल्चर भी धीरे धीरे, क्योंकि हिंसा इतनी ज़्यादा हो गई थी, फिर लोगों को लगा कि भाई हिंसा गलत है, अहिंसा की तरफ हमें आगे बढ़ना चाहिए। पूरे महाकाव्य का केंद्र एक विराट युद्ध है। तो मतलब महाभारत का जो है ना वो लड़ाई होती है, उसका पूरा फोकस वहाँ पर है। जाहिर है इस प्रसंग में अहिंसा की अवधारणा का ज़्यादातर संबंध मकसद से यानी हिंसा की मानसिकता के अभाव से, आत्मानुशासन से, क्रोध और घृणा की भावना पर नियंत्रण से है। तो यहाँ पर क्या है, हिंसा की क्रोध और घृणा, इसकी भावना पर आप नियंत्रण रखो। महाभारत एक ऐसा समृद्ध भंडार है जिसमें अनेक अनमोल चीज़ें ढूंढी जा सकती हैं। यह विविधतापूर्ण, भरपूर और खत बताती ज़िंदगी से सरोवर है। यह केवल नैतिक शिक्षा की पुस्तक नहीं है। महाभारत से मिलने वाली शिक्षा को एक वाक्य में इस रूप में सूत्रबद्ध किया गया है, दूसरों के साथ ऐसा आचरण नहीं करो जो तुम्हें खुद अपने लिए स्वीकार्य ना हो। तो मतलब महाभारत आपकी पूरी ज़िंदगी की सीख आपको दे सकती है। तो इसका अगर एक लाइन में हम इससे कहना चाहें तो दूसरों के साथ आपको ऐसा बिहेव कभी नहीं करना चाहिए जैसा आप अपने लिए खुद ना चाहते हो। इसमें लोक मंगल पर जो बल दिया गया है वह ध्यान देने योग्य है। मतलब लोक मंगल पर यानी कि लोगों के भलाई पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया गया है महाभारत में। महाभारत में कहा गया है जो बात लोकहित में नहीं है उसे करते हुए तुम्हें शर्म आए तो उसे कभी नहीं करना चाहिए। मतलब जो लोगों के भले के लिए बात नहीं है वो कर, वो बात नहीं करनी चाहिए। फिर कहा गया है सच्चाई, आत्मसंयम, तपस्या, उदारता, अहिंसा, धर्म का निरंतर पालन सफलता के साधन है, जाति और कुल नहीं। और ये भी कहा गया है कि जो आप ट्रूथफुल रहें, अपने आप पे सब्र रखें और तपस्या करें, मतलब दूसरों के प्रति क्या रखें, अपने मन में अच्छा भाव रखें, हिंसा ना रखें और अपने कर्मों का, अपने धर्म का पालन करें और इससे ही आप आगे बढ़ेंगे, इससे आप सफल होंगे, बाकी किसी जाति कुल में पैदा होने से नहीं। धर्म जीवन और अमरता से बड़ा है। जो आपकी ड्यूटी है ना, धर्म का मतलब एक्चुअल में होता है ड्यूटी, आपका जो काम है वो जीवन से, वो लाइफ से या फिर लाइफ से बड़ा नहीं है। सच्चे आनंद के लिए दुख भोगना आवश्यक है। धन के पीछे दौड़ने वाले पर व्यंग्य किया गया है। रेशम का कीड़ा अपने धर्म के बोझ से मरता है। और अंत में एक जीवित और विकासशील जनता के लिए आदेश है, असंतोष प्रगति का प्रेरक है। तो यहाँ पे हमें बताया गया है कि आनंद के लिए अगर आपको खुशी चाहिए ना तो उसके लिए आपको उससे पहले परिश्रम करना पड़ेगा, दुख तो भोगना पड़ता है। जैसे कि आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स चाहिए तो पढ़ना पड़ेगा। तो रेशम का जो, और फिर जो बहुत ज़्यादा पैसे के पीछे भागते हैं उसके लिए कहा गया है क्योंकि जो सिल्क वॉर्म होता है ना वो सिल्क बनाते बनाते खुद मर जाता है, इसलिए जो धन के पीछे ज़्यादा भागता है तो भागते भागते वही मर जाता है। और डेवलपमेंट के लिए कहा गया है असंतोष प्रगति का प्रेरक है। मतलब अगर आप लोग असंतोष हैं, आपके मन में संतोष नहीं है, आप कंटेंट नहीं है, तभी आप ग्रोथ कर सकते हैं।
अब ये भागवत गीता और इसके आगे वाला पार्ट नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.